दोस्तों, Examt20 चैनल पर मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। जो भी बच्चे uppcs prelims exam देने जा रहे हैं वो सभी करंट अफेयर को बहुत अच्छे से इस चैनल पर कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर Drishti ghatnachakra की ये बुक पूरी तरह कंप्लीट की जा रही है, जिसके काफ़ी वीडियोज़ आप लोग को इस चैनल पर मिल जाएंगे। आप करंट अफेयर पूरे वर्ष का यहाँ पर रिवीजन भी कर सकते हैं और साथ में आप देख सकते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। यदि आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उससे पहले इस बुक को ज़रूर कंप्लीट करके जाएं। या हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर मिल जाएगी। यदि आपके पास बुक नहीं है तो आप वीडियो के माध्यम से रिवीजन कर लीजिए और, अ, एग्ज़ाम टाइम में ये बुक आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगी। तो चलिए बिना देर के हम आगे स्टार्ट करते हैं। हम वैज्ञानिक परिदृश्य पढ़ रहे थे, उससे पहले राष्ट्रीय परिदृश्य और उत्तर प्रदेश का पूरा करंट अफेयर आपको यहाँ पर चैनल पे मिल जाएगा। एक ही वीडियो में सारी चीज़ें कंप्लीट की गई हैं। आप वीडियो देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और लोगों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे फ्रंटियर, विश्व का द्रुततम सुपर कंप्यूटर है। 15 नवंबर 2022 को विश्व के द्रुततम सुपर कंप्यूटरों की एक टॉप 500 की लिस्ट जारी की गई है और यह साठवां संस्करण है, ये याद रखिएगा। और नवीनतम सूची में अमेरिका के सुपर कंप्यूटर जो कि फ्रंटियर है, इसको विश्व का द्रुततम सुपर कंप्यूटर घोषित किया गया है और वास्तव में यह विश्व का पहला एक्सोस्केल सुपर कंप्यूटर है। और इस सुपर कंप्यूटर का एच पी एल जो हाई परफॉर्मेंस लिनपैक स्कोर है वो है 1.102 एक्सोफ्लॉप्स, ये याद रखिए एक्सोफ्लॉप्स है, ठीक है। ज्ञातव्य है कि एक एक्सोफ्लॉप्स की संसाधन गति वाला सुपर कंप्यूटर प्रति सेकंड एक क्विंटिलियन अर्थात ten to power eighteen floating point संगणनाएं करने में सक्षम होता है। स्कोर देख लीजिए आप। और यह सुपर कंप्यूटर अमेरिका में स्थित ओक रिज नेशनल लेबोरेटरी में स्थापित किया गया है। याद रखिए ओ आर एन एल में ओक रिज नेशनल लेबोरेटरी और फ्रंटियर सुपर कंप्यूटर जो कि एच पी ई आर्किटेक्चर के प्रयोग द्वारा निर्मित किया गया है। और यह सुपर कंप्यूटर ए एम डी जिसको एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस बोलते हैं उनके प्रोसेसरों से लैस है। नवीनतम जो टॉप 500 सूची है उसमें सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर चीन के हैं जो कि एक सौ बासठ सुपर कंप्यूटर हैं। और इस दृष्टि में जो अमेरिका के देखे जाए तो वो 126 सुपर कंप्यूटर के साथ दूसरे स्थान पर है। पहले स्थान पर चीन हो गया और दूसरे स्थान पर अमेरिका जिसके 126 सुपर कंप्यूटर हैं। देख लेते हैं टॉप 10 सुपर कंप्यूटर कौन-कौन से हैं और किस देश के हैं, उनको देखते हैं। तो नवंबर 2022 में रिपोर्ट जारी की गई है। और देखिए पहले रैंक पे जो फ्रंटियर आया है, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा है, वो अमेरिका का है। और इसमें पेटाफ्लॉप्स के बारे में अगर देखा जाए, इसकी गति देखी जाए, अधिकतम संसाधन गति आर मैक्स के टर्म में देख रहे हैं पेटाफ्लॉप्स में, तो इसकी 1102। दूसरा है जापान का फुगाकू, इसकी है 442.01। तीसरा है लूमी, फिनलैंड का है 309.10। फोर्थ नंबर पे है लियोनार्डो, ये इटली का है 174.70। और फिफ्थ नंबर पर आता है समिट, जो कि अमेरिका का है 148.60। सिक्स्थ नंबर पर सिएरा है अमेरिका का 94.64। और सेवेंथ नंबर पर सैनवे ता, हाँ ताइहुलाइट चीन का है 93.01। एट्थ नंबर पर पलमटर है जो कि अमेरिका का है 70.87 है। और नाइन्थ में सेलीन है अमेरिका का 63.46। और टेंथ नंबर पर तिहाने तियानहे टू ए चीन का 61.44। ये हमने टॉप टेन देखे, एक बार फिर से आप इनके नाम ज़रूर देख लीजिए। पहला है फ्रंटियर अमेरिका, दूसरा फुगाकू जापान का, तीसरा है लूमी फिनलैंड, फोर्थ है लियोनार्डो इटली। ठीक है, तो फर्स्ट थर्ड जो टॉप थर्ड हैं उनमें अमेरिका, जापान और फिनलैंड का फ्रंटियर, फुगाकू और लूमी है। उसके बाद समिट है अमेरिका का, सिएरा अमेरिका का है, सनवे ताइहुलाइट है चीन का, एट्थ नंबर पर पर्लमटर है अमेरिका का और नाइन्थ नंबर पर सिलीन है अमेरिका का और टेंथ नंबर पर तियान है टू ए चाइना का है। अब ये जो टाई टॉप 500 की सूची आई थी सुपर कंप्यूटर्स की, उनमें भारत के तीन सुपर कंप्यूटर को भी स्थान प्राप्त हुआ है। देख लेते हैं वो कौन कौन है। इसके अनुसार सीडैक पुणे में स्थापित परम सिद्धि एआई वर्तमान में भारत का द्रुततम सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, जो कि पुणे में स्थापित है, परम सिद्धि एआई इसका है भारत में। देख लेते हैं टॉप 500 सूची में से समग्र रूप से कौन सा स्थान दिया गया है, वन ट्वेंटी मतलब एक सौ बीसवां है। ठीक है, और इसकी अधिकतम संसाधन गति देख लीजिए 4.62 पेटाफ्लॉप्स है। भारतीय उष्ण देशी मौसम विज्ञान संस्थान जो कि पुणे में है, इसमें स्थापित प्रत्यूष को टॉप 500 की नवीनतम सूची में 143 स्थान प्राप्त हुआ है। देखिए यह जो परम सिद्धि है इसको 120 प्लेस मिला है और जो प्रत्यूष है इसको 143वां स्थान मिला है। इसकी स्पीड देखिए 3.76 पेटाफ्लॉप्स है। राष्ट्रीय मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान केंद्र जो कि नोएडा में है और यहाँ पर जो स्थापित मिहिर है इसको टॉप 500 में टू सेवेंटी सेवेंथ प्लेस प्राप्त हुआ है और इसकी स्पीड देखिए 2.57 पेटाफ्लॉप्स है। तो आपको भारत के तीन याद रखने हैं, कौन कौन से, परम सिद्धि, प्रत्यूष और मिहिर के बारे में और इनका प्लेस। अब सुपर कंप्यूटर परम अनंत के बारे में जान लेते हैं। 30 मई 2022 को आईआईटी गांधीनगर में सुपर कंप्यूटर परम अनंत को स्थापित किया गया। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग डीएसटी की एक संयुक्त पहल राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन, जिसको एनएसएम के तहत इसकी स्थापना की गई है। और इस सुपर कंप्यूटर की यदि स्पीड देखी जाए कितनी है, 838 टेराफ्लॉप्स। उल्लेखनीय है कि एक टेराफ्लॉप्स कितना होगा, इसमें कितनी संक्रियाओं की गणना कर पाएगा, ten to power twelve per second, ठीक है। Param Anant direct contact liquid cooling तकनीक पर आधारित है। ये हमने परम अनंत के बारे में जाना। अब हमें परम कामरूप को देखना है, जो कि 13 अक्टूबर 2022 को द्रौपदी मुर्मू जी, जो हमारी राष्ट्रपति हैं भारत की, वो आईआईटी गुवाहाटी में परम कामरूप नामक एक सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन की हैं। और यह नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र का द्रुततम या फास्ट फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है। और इस सुपर कंप्यूटर का जो नामकरण है, जो असम के पहले ज्ञात ऐतिहासिक राजवंश है कामरूप, उसके नाम पर किया गया है। और इसने पूर्वोत्तर क्षेत्र के द्रुततम एवं सर्वाधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर के रूप में परम ईशान जो था उसका स्थान लिया है। अब कुछ भारत के सुपर कंप्यूटर्स देख लें। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत जो प्रमुख सुपर कंप्यूटर हैं उनको देखते हैं। पहला है परम पोरुल, जो कि एनआईटी तिरुचिरापल्ली का है, परम पोरुल। दूसरा है परम प्रवेगा, ये I S I I S C Bengaluru का है। तीसरा है परम गंगा, आईआईटी रुड़की का, ठीक है। पहले हमने तीन पढ़ लिए, परम पोरुल, परम प्रवेगा, परम गंगा। अगला है परम शिवाय, जो कि आईआईटी बीएचयू का है। अगला है परम शक्ति, आईआईटी खड़गपुर। परम ब्रह्मा आईआईएसईआर पुणे का है। और परम युक्ति, जो कि जवाहरलाल नेहरू उन्नत वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र, जो कि बंगलुरु में है, वहाँ का है, J N S J N C A S R का। और परम संगणक आईआईटी कानपुर का है। परम सिद्धि सीडैक पुणे का है, जिसको अभी हमने पढ़ा था, जो कि टॉप जो 500 की लिस्ट आई है उसमें ये भी शामिल किया गया है। अब हम देखते हैं अगला जुपिटर, जो कि यूरोप का प्रथम एक्सोस्केल सुपर कंप्यूटर है। देखिए 15 जून 2022 को यूरो HPCJU, जो कि European high performance computer joint computing joint undertaking पहल है, इसके तहत जो घोषणा की गई उसके अनुसार यूरोप का यह प्रथम एक्सोस्केल सुपर कंप्यूटर जर्मनी में स्थापित किया जाएगा। नाम क्या है देखिए, जुपिटर है। और इस सुपर कंप्यूटर को नाम दिया गया है जुपिटर का। जुपिटर का पूरा नाम देख लीजिए क्या है, joint undertaking pioneer for innovative and transformative exascale research. Full form ज़रूर देख लीजिए इसका, और इसको एक बार आप रीड करेंगे तो आपको याद रह जाएगा। अगला हमें पढ़ना है, भारत में 5G सेवाओं की शुरुआत हो गई है और यह किसके द्वारा शुरू की गई। देखिए 1 अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में भारत में 5G मोबाइल नेटवर्क सेवा की शुरुआत की है। और छठी इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2022 का भी उद्घाटन प्रधानमंत्री जी द्वारा किया गया। देखिए भारत में व्यावसायिक तौर पर 5G सेवा लॉन्च करने वाली प्रथम कंपनी कौन सी है? भारतीय एयरटेल, ठीक है।
पांचवी पीढ़ी के बेतार नेटवर्क मोबाइल इंटरनेट से कहीं आगे जाकर इंटरनेट ऑफ थिंग्स आईओटी के विकास पर यह केंद्रित है। 5G को अत्यधिक तेज़, अत्यधिक विश्वसनीय, अत्यधिक निम्न विलंबता का प्रसारण करने वाली अत्यधिक उच्च सक्षम प्रौद्योगिकी के रूप में परिभाषित किया गया और 5G प्रौद्योगिकी के संदर्भ में एक नया टर्म जो कि है वर्ल्ड वाइड वायरलेस वेब उभर कर सामने आया है। पहली स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस, इसके बारे में जान लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। 21 अगस्त 2022 को केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भारत की पहली स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल बस को लॉन्च किया है और इस बस का विकास वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद जो कि सी एस I R है तथा पुणे स्थित के पी I T limited द्वारा किया गया। देख लीजिए किसके द्वारा किया गया, सी एस I R और के पी I T के द्वारा इसको विकसित किया गया है। हाइड्रोजन फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी को C S, C S I R national chemical laboratory और C S I R central electrochemical research institute द्वारा सेंटिएंट लैब्स के सहायता से इसको बनाया गया है। देख लीजिए किसकी किसकी सहायता से, तो सी एस I R जो कि नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है और C S I R central electrochemical research institute, इनके द्वारा जो सेंटिएंट लैब्स हैं इनके सहयोग से बनाया गया है। और हाइड्रोजन फ्यूल सेल वाहनों में आंतरिक दहन इंजन के बजाय विद्युत मोटर का प्रयोग यहाँ पर किया जाएगा और इस दृष्टि से विद्युत वाहनों के समान ही यह भी कार्य करेगा, ई वी एस जो इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं। लेकिन एक और विद्युत वाहन जहाँ बैटरियों द्वारा संचालित होते हैं जिन्हें रिचार्ज करने की आवश्यकता होता है, और वहीं दूसरी ओर हाइड्रोजन फ्यूल सेल वाहन अपनी ऊर्जा विद्युत स्वयं उत्पादित करते हैं। इनमें ये चेंज है, देख लीजिए क्या डिफरेंस है दोनों में। और एक फ्यूल सेल में वाहन के ईंधन टैंक में हाइड्रोजन गैस वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर विद्युत ऊर्जा उत्पादित करती है और इस प्रक्रिया में केवल जल एवं ऊष्मा ही उपो, उपोत्पाद बाई प्रोडक्ट जिसको बोल रहे हैं उसके रूप में शेष रह जाते हैं। क्या क्या? जल और ऊष्मा बाई प्रोडक्ट के रूप में। अगला पढ़ना है, देखिए ये तो हमने पढ़ लिया जो हाइड्रोजन फ्यूल सेल पे आधारित बस जो लॉन्च की गई है। अगला हमें पढ़ना है टू जी एथेनॉल संयंत्र। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग पढ़ रहे हैं और इनसे प्रश्न आ सकते हैं, इसलिए ध्यान से पढ़ते रहिए। टू जी एथेनॉल संयंत्र के बारे में जान लेते हैं। दस अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हरियाणा के पानीपत में जो सेकेंड जनरेशन की एथेनॉल संयंत्र है उसका उद्घाटन किया गया है और इस कार्यक्रम का उद्घाटन जो है विश्व जैव ईंधन दिवस के अवसर पर किया गया था। उल्लेखनीय है कि टू जी एथेनॉल का उत्पादन बायोगैस और सेल्यूलोसिक सामग्री, जो कि सेल्यूलोसिक सामग्री क्या क्या हो सकती है, खोई, लकड़ी का कचरा हो गया, कृषि और वानिकी अवशेष हो गया, घास हो गया, इनके ज़रिए से उत्पादन इसका किया जाता है। Indian Oil Corporation Limited I O C L द्वारा निर्मित यह संयंत्र पानीपत रिफाइनरी के निकट स्थित है।
यह संयंत्र अत्याधुनिक स्वदेशी तकनीक पर आधारित है और संयंत्र द्वारा एथेनॉल उत्पादन हेतु वार्षिक तौर पर लगभग दो लाख टन चावल के भूसी या फिर पराली का उपयोग इसमें किया जाएगा। और इस संयंत्र से वार्षिक तौर पर लगभग तीन करोड़ लीटर एथेनॉल का उत्पादन हो पाएगा। और इस परियोजना द्वारा ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा में वार्षिक लगभग तीन लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन के बराबर की कमी लाने में योगदान मिलेगी, ठीक है। अब हमें इसी में पढ़ना है प्रधानमंत्री जीवन योजना, इसको अलग से देख लेते हैं। मार्च 2019 में केंद्र सरकार ने टू जी एथेनॉल परियोजनाओं की स्थापना हेतु एकीकृत जैव एथेनॉल परियोजनाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री जीवन योजना को अधिसूचित किया है। कब किया था? मार्च 2019 में। और इस योजना का पूरा नाम देखते हैं, प्रधानमंत्री जैव ईंधन वातावरण अनुकूलन अनुकूल फसल अवशेष निवारण जीवन। प्रधानमंत्री जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण जीवन योजना। और यह वर्ष 2018-19 से 2023-24 की अवधि के लिए योजना हेतु जो इसका कुल वित्तीय परिव्यय है वो देखिए एक हज़ार नौ सौ उनसठ दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए है। अब देखते हैं अनाज आधारित देश का पहला एथेनॉल संयंत्र क्या कहाँ बना है? अप्रैल 2022 में। ये जो बिहार का पूर्णिया जिला है, इसमें देश के प्रथम ग्रीनफील्ड ग्रीनफील्ड अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। ये इंपॉर्टेंट, इसको भी एक बार देख लीजिए, कहाँ पर? बिहार के पूर्णिया में और अप्रैल 2022 को। अब देखते हैं नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन किया गया है, कहाँ पर? गुजरात के कलोल में। 28 मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कलोल गुजरात में निर्मित नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन किया है। और यह संयंत्र क्या करेगा? प्रतिदिन प्रतिदिन नैनो यूरिया तरल की 500 जो मिलीलीटर की लगभग डेढ़ लाख बोतलों का उत्पादन करेगा। और यह किसके द्वारा विकसित किया गया है? इफ्को के द्वारा, याद रखिएगा इफ्को। और इफ्को नैनो यूरिया नैनो प्रौद्योगिकी आधारित एक क्रांतिकारी कृषि आदान है जो पौधों को नाइट्रोजन प्रदान करता है। नैनो यूरिया तरल में चार प्रतिशत नैनो स्केल नैनो स्केल नाइट्रोजन कण होते हैं। यूरिया की तुलना में नैनो स्केल जो नाइट्रोजन कणों का आकार है सूक्ष्म ट्वेंटी टू फिफ्टी नैनोमीटर, जबकि पृष्ठ क्षेत्रफल इसका देखें तथा प्रति इकाई क्षेत्रफल में कणों की संख्या अधिक होती है। नैनो यूरिया उर्वरक के रूप में पौधों की पोषक तत्वों की आवश्यकता को पूरा करते हैं, क्योंकि अपने वांछनीय कण आकार लगभग 20 से 50 नैनोमीटर अधिक सतह क्षेत्र एक मिलीमीटर दानेदार यूरिया से दस हज़ार गुना अधिक होते हैं। और कणों की संख्या देखें तो एक एम एम दानेदार यूरिया पर पचपन हज़ार नाइट्रोजन कण अधिक होते हैं।
इनके कारण ये पौधों के लिए जैविक रूप से उपलब्ध हैं। नैनो यूरिया लीचिंग एवं गैसीय उत्सर्जन के रूप में कृषि क्षेत्रों से होने वाले जो पोषक तत्वों का नुकसान है उसको कम करता है और पारिस्थितिकी पद चिन्ह जो है उसको न्यूनतम रखने में सहायता करता है। 14 फरवरी 2023 को यूपी के आंवला एवं फूलपुर में इफ्को के नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का उद्घाटन किया गया है। देखिए ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। नैनो यूरिया के बारे में बाकी चीज़ें देखते हैं भारतीय परिप्रेक्ष्य में। देखिए कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने उर्वरक नियंत्रण आदेश 1985 के तहत इसमें नैनो यूरिया को अंतिम रूप से नैनो नाइट्रोजन उर्वरकों के रूप में अधिसूचित किया है और केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के दो उपक्रमों सी पी एस यूज़ में नामतः जो कि एन एफ एल है, नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड, और आर सी एफ है, राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड ने इफ्को के साथ प्रौद्योगिकी हस्तांतरण हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। और इन दो समझौता ज्ञापनों के तहत क्रमशः नांगल जो कि पंजाब का है, ट्रॉम्बे महाराष्ट्र का है, इनमें नैनो यूरिया संयंत्रों की स्थापना की जाएगी। भारत नैनो यूरिया का व्यावसायिक उत्पादन प्रारंभ करने के लिए विश्व का प्रथम देश बन गया है और भारत विश्व में यूरिया का दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता भी है और यूरिया के उत्पादन में भारत विश्व में तीसरे स्थान पर है। अगला देखते हैं, उत्तर भारत के पहले औद्योगिक जैव प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन किया है किया गया है 28 मई 2022 को। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा उत्तर भारत के प्रथम औद्योगिक जैव प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन किया गया है। जम्मू कश्मीर में इसको यह स्थित है। देख लेते हैं, यह पार्क कठुआ जिला जो है जम्मू कश्मीर का, उसके घट्टी में स्थित है और जम्मू एवं कश्मीर में दो औद्योगिक जो जैव प्रौद्योगिकी पार्क हैं उनकी स्थापना की जा रही है। पहला पार्क कठुआ जिले में स्थित घट्टी में स्थापित किया गया है और जो दूसरा पार्क है वह कुपवाड़ा जिला स्थित हंदवाड़ा में किया जाएगा। और इस परियोजना के कार्यान्वयन की जो जिम्मेदारी है वह सी एस I R जो कि जिसको भारतीय एकीकृत चिकित्सा संस्थान बोलते हैं, जम्मू में जो है उसको सौंपी गई है। अगला देख लेते हैं क्या इसके बारे में बताया गया है। इस परियोजना यह परियोजना जैव प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार और जम्मू एवं कश्मीर विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं नवाचार परिषद द्वारा संयुक्त रूप से यह वित्त पोषित है। और यह जैव प्रौद्योगिकी पार्क जम्मू और कश्मीर और लद्दाख की जैव विविधता, औषधीय एवं सुगंधित पौधों पर शोध करेगा और हरित श्रेणी के व्यवसाय को भी बढ़ाएगा। इस पार्क में देखेंगे हर्बल निष्कर्षण जो कि हर्बल एक्सट्रैक्शन बोलते हैं, fermentation, analytical lab, distillation, micro propagation, plant tissue culture जैसी सुविधाएं भी यहाँ पर उपलब्ध होंगी।
अब देखते हैं राष्ट्रीय जैव प्रौद्योगिकी पार्क योजना है क्या। तो यह योजना देख लीजिए, जैव प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से अब तक देश के विभिन्न राज्यों में नौ जैव प्रौद्योगिकी पार्क को स्थापित कर चुकी है। और जैव प्रौद्योगिकी पार्क लखनऊ उत्तर प्रदेश जो है वो पहला है। दूसरा देखिए जैव प्रौद्योगिकी इंक्यूबेशन केंद्र जो कि हैदराबाद तेलंगाना में है। तीसरा देखिए TIDCO centre for life sciences जैव प्रौद्योगिकी पार्क चेन्नई तमिलनाडु में। फोर्थ है the golden jubilee biotech park for women और ये चेन्नई तमिलनाडु। जैव प्रौद्योगिकी पार्क प्रौद्योगिकी इंक्यूबेशन केंद्र गुवाहाटी असम में। सिक्स देखिए जैव प्रौद्योगिकी इंक्यूबेशन केंद्र कोच्चि केरल में। अगला है जैव प्रौद्योगिकी पार्क बंगलुरु कर्नाटक में। और एट्थ नंबर पे देखेंगे औद्योगिक जैव प्रौद्योगिकी पार्क I B T Ps Jammu और कश्मीर में दो हैं। और छत्तीसगढ़ जैव प्रौद्योगिकी पार्क नया रायपुर जो कि छत्तीसगढ़ में है। एक बार फिर से सबके नाम आप देख सकते हैं। पहला कौन सा है? लखनऊ यूपी का जैव प्रौद्योगिकी पार्क, फिर उसके बाद हैदराबाद का है और ऐसे ही करके आप ये पूरे नौ देख लीजिए। अब हमें पढ़ना है स्वास्थ्य विषयक वैज्ञानिक गतिविधियां, शरीर और स्वास्थ्य से जो रिलेटेड हैं, अब उनको पढ़ने जा रहे हैं। और उसमें सबसे पहले पढ़ना है अजरबैजान और ताजिकिस्तान जो है वो मलेरिया मुक्त घोषित हो गया है। मार्च 2023 में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा घोषित किया गया कि अजरबैजान और ताजिकिस्तान मलेरिया मुक्त हो गए हैं। और अजरबैजान और ताजिकिस्तान में क्रमशः वर्ष 2012 और 14 में स्थानीय रूप से प्रसारित प्लाज्मोडियम विवैक्स जो कि मलेरिया का अंतिम मामला है वो दर्ज किया गया था। ये किसकी वजह से होता है वो दिया गया है। इसके साथ ही वर्तमान में विश्व स्तर पर डब्ल्यू एच ओ से मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र जो प्राप्त करने वाले देश और क्षेत्र हैं उनकी संख्या अब कितनी हो गई है? बयालीस हो गई है। जून 2021 में पिछले तीन दशकों में मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र जो प्राप्त कर चुके हैं उसमें चीन और डब्ल्यू एच ओ पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र का पहला देश है बना है। और इसके अतिरिक्त भारत के पड़ोसी देश जो कि श्रीलंका है उसको 2016 में मलेरिया मुक्त प्रमाण प्राप्त हुआ था। और मलेरिया उन्मूलन हेतु जो प्रयास है वो 2015 में आरंभ हुआ था। 2016 में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा मलेरिया उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय रूपरेखा तैयार की गई थी, जिसको 2016 से 2030 के लिए लॉन्च किया गया था। और जुलाई 2017 में मंत्रालय ने मलेरिया उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय रणनीतिक योजना 2017 से 22 इसको लॉन्च किया था। 25 अप्रैल को वर्ल्ड मलेरिया डे मनाया जाता है हर साल। और 2023 की थीम देख लीजिए, time to deliver zero malaria, invest innovate implement है। विषय जरूर याद रखिए। अब देखते हैं विश्व मलेरिया रिपोर्ट के बारे में 2022 की। 8 दिसंबर 2022 को डब्ल्यू एच ओ ने वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट 2022 जारी की है। और 2021 में वैश्विक स्तर पर दो 45 मिलियन मलेरिया के मामले दर्ज किए गए हैं। और इसके अतिरिक्त वर्ष 2021 में जब वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो लगभग छः लाख उन्नीस हज़ार लोगों को मलेरिया से जो इनकी है मृत्यु हो गई थी। और इस पूर्व एशिया में मलेरिया के कुल मामलों में भारत 79 परसेंट दो हज़ार इक्कीस के लिए यहाँ पर जिम्मेदार है। देखिए ये कितनी भयानक स्थिति है। अब आगे पढ़ते हैं जीवन विज्ञान के लिए भारत का पहला राष्ट्रीय भंडार कोष। 10 नवंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने जीवन विज्ञान संबंधी जो आंकड़े हैं इनके लिए भारत का पहला राष्ट्रीय भंडार कोष राष्ट्र को समर्पित किया है, Indian India's first national repository. Haryana के फरीदाबाद स्थित इस कोष को इंडियन बायोलॉजिकल डाटा सेंटर ये नाम दिया गया है, आईबीडीसी। जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थित यह कोष फरीदाबाद स्थित जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्रीय केंद्र में स्थापित किया गया है, जबकि इसका डाटा डिजास्टर रिकवरी स्थल नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर भुवनेश्वर में स्थित है और इसमें लगभग चार पेटाबाइट की डाटा भंडारण की क्षमता है और ब्रह्म उच्च प्रदर्शन कंप्यूटिंग सुविधा भी है। भारत में सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित अनुसंधान से उत्पन्न सभी जीवन विज्ञान डाटा को संग्रहित करना आईबीडीसी के लिए अनिवार्य किया गया है। अब देखते हैं भारत उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल को। यह 21 सितंबर 2022 को भारत ने रक्तचाप के विरुद्ध किए गए प्रयासों के लिए संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार जीता है इसमें, और यह पुरस्कार भारत उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल के तहत इसको प्रदान किया गया है। और इस पहल को 2022 UN inter agency task force and the W H O special programme on primary health care award से पुरस्कृत किया गया है। देख लीजिए अवार्ड। और भारत उच्च रक्तचाप नियंत्रण पहल जो कि I H C I को नवंबर 2017 में लॉन्च किया गया था और इसको अब पुरस्कार मिला है। I H C I का द्वितीय चरण 2019 में लॉन्च किया गया था और वर्तमान में I H C I का कार्यान्वयन 23 राज्यों के 138 जिलों में किया जा रहा है। यह एक पाँच वर्षीय पहल है और केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आई सी एम आर और डब्ल्यू एच ओ इंडिया की एक संयुक्त पहल है। इसमें देख लीजिए तीनों कौन-कौन है। और भारत सरकार ने 25 बाई 25 एक लक्ष्य है, इसको इसमें अंगीकृत किया गया है। ये देख लीजिए। इसके तहत वर्ष 2025 तक गैर संचारी रोगों के कारण होने वाली जो अकाल मौत है उनमें 25% तक की कटौती करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है और इसके तहत 2025 तक उच्च रक्तचाप के मामलों में 25% तक की कटौती करने का लक्ष्य शामिल किया गया है। अब हमें पढ़ना है मंकी पॉक्स के बारे में।
अभी रिसेंटली हम लोगों ने इस डिजीज़ के बारे में जाना था। अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल मंकी पॉक्स के बारे में बता रहा है। 23 जुलाई 2022 को डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स के वर्तमान वैश्विक प्रकोप को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है। देखिए, इससे पूर्व जो 22 जून 2022 को वर्ल्ड हेल्थ नेटवर्क है, इसने मंकी पॉक्स को पेंडेमिक के रूप में घोषित किया था। और पी, जो पी एच ई आई सी का तात्पर्य इसमें देखते हैं, ऐसी स्थिति से है जो गंभीर, आकस्मिक, असाधारण और अनपेक्षित हो, प्रभावित देश की राष्ट्रीय सीमा से बाहर या इससे परे भी सार्वजनिक स्वास्थ्य को प्रभावित करती हो और तात्कालिक अंतर्राष्ट्रीय कार्यवाही की जिसके लिए आवश्यकता हो। अब यहाँ पर देखते हैं पी एच ई आई सी का डब्ल्यू एच ओ की उच्चतर स्तर की चेतावनी है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य जोखिम की प्रतिक्रिया में कार्रवाई का आह्वान करती है। वर्ष 2005 में इस चेतावनी प्रणाली जो कि पी एच ई आई सी के प्रारंभ होने के बाद यह सातवां अवसर है जब डब्ल्यू एच ओ ने किसी रोग के प्रकोप को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का या सार्वजनिक स्वास्थ्य का आपातकाल घोषित किया हो। और अब तक डब्ल्यू एच ओ द्वारा जो इसकी P H I E I C की जो घोषणा है वो किस किस के लिए की गई है वो देख लीजिए। 2009 में इन्फ्लुएंजा के लिए की गई थी, A influenza A H one N one और यह स्वाइन फ्लू होता है जो कि, और मैक्सिको में उद्भव हुआ था, तत्पश्चात यह संयुक्त राज्य अमेरिका में भी इसका प्रसार हुआ। और वर्ष 2014 के लिए जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और नाइजीरिया में पोलियो के प्रकोप को इसने घोषित किया था। 2014 में संपूर्ण गिनी, सिएरा लियोन और लाइबेरिया में इबोला वायरस के संक्रमण का जो प्रसार हुआ था उसके लिए 2016 में अमेरिका क्षेत्र में जो जीका वायरस का प्रकोप था उसके कारण एक दुर्लभ न्यूरोलॉजिकल स्थिति जो कि माइक्रोसेफली तथा अन्य तंत्रिका तंत्र जो संबंधी विकार थे उनके प्रसार के लिए ये घोषित किया था। और वर्ष 2019 में देख लीजिए कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में इबोला वायरस का प्रकोप था उसके लिए 2020 में 2019 के उत्तरार्ध में चीन में कोविड 19 के जो प्रथम मामले को सामने जब आया था उसके बाद कई अन्य देशों में भी इसका प्रसार हुआ। कोविड के बारे में कौन नहीं जानता है, तो सार्स कोव टू वायरस का प्रसार और अंततः महामारी के रूप में परिवर्तित हो गया, तब घोषित किया गया। और वर्ष 2022 में देखिए मंकी पॉक्स के लिए इसमें, और मंकी पॉक्स का उद्भव और इसका मध्य एवं पश्चिम एशिया अफ्रीका में रहा है और इसके बाहर देशों में व्यापक रूप से इसका प्रसार भी हुआ। जुलाई 2022 में डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में मंकी पॉक्स का पहला मामला जो है वह भारत में दर्ज किया गया। और यूएई से तिरुवनंतपुरम जो केरल आए एक 35 वर्षीय पुरुष में मंकी पॉक्स रोग की जो पुष्टि है वो की गई थी। उद्भव क्षेत्र देख लीजिए और इसका सबसे पहला केस कहाँ पर आया वो भी देख लीजिए। सबसे पहले इसका जो देखिए केरल में 35 वर्षीय युवक रहा, उसमें मंकी पॉक्स रोग की पुष्टि की गई थी। यूएई से तिरुवनंतपुरम आया था। और सबसे पहले देखिए इसका जो उद्भव क्षेत्र है वो भी देख लीजिए, पहला मामला जो है भारत में ही देखा गया था।
कुछ और डिजीज़ दी गई हैं जैसे कि सर्वाइकल कैंसर, इनके ज़्यादातर मामले जो हैं वो ह्यूमन पैपिलोमा वायरस इसके लिए उत्तरदायी है, एच पी वी जिसको बोलते हैं, या छोटा डी एन ए विषाणु है जो त्वचा या श्लेष्मिक कोशिकाओं के माध्यम से संक्रमित करता है। आगे देखते हैं लंपी प्रोवैक टीका, ये क्या है? देखिए 10 अगस्त 2022 को एक वैक्सीन है, स्वदेशी वैक्सीन है लंपी प्रोवैक एंड जो कि है इसको लॉन्च किया गया है। इसे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। यह लंपी त्वचा और रोग से पशुओं का बचाव कर पाएगा, जो कि अभी पशुओं में ऐसी लंपी वायरस जैसे इन्फेक्शन देखे गए थे जो वायरस के थ्रू हो रहा था। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की दो संस्थाओं द्वारा इसका विकास किया गया है। दो संस्थाएं कौन-कौन सी? पहली है राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र हिसार हरियाणा की, और दूसरी है भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान इज्जत नगर बरेली। इन दोनों ने मिल करके संयुक्त रूप से इसका जो है निर्माण किया है, विकास किया। एलएसडी का पहला जो मामला है वो भारत में वर्ष 2019 में दर्ज किया गया था। अब जानते हैं एलएसडी है क्या, या लंपी स्किन डिजीज़ बोलते हैं, या गांठदार त्वचा रोग है। G A V I the vaccine alliance के अनुसार एलएसडी कैप्रीपॉक्स वायरस, इस वायरस का नाम देखिए जो कैप्रीपॉक्स वायरस है इसके नाम से फेमस है, इसी वायरस के कारण हुआ और विश्व भर में पशुधन के लिए एक खतरा साबित हो गया। दूसरे शब्दों में देखा जाए तो यह कैटल्स में होने वाला एक संक्रामक रोग है जो पॉक्स विरिडे फैमिली का एक वायरस है उसके कारण होता है, जिसे नीथलिंग वायरस कहते हैं। और यह आनुवांशिक रूप से गोट पॉक्स और शीप पॉक्स वायरस परिवार से भी संबंधित है। और इसका मुख्य रूप से देखेंगे किसको संक्रमण कर पाया तो यह गाय, भैंस जैसे जो जुगाली करने वाले जानवर थे। अब इसके लक्षण देखिए, जो रोग खून चूसने वाले कीटों जैसे मक्खियों, मच्छरों की कुछ विशिष्ट प्रजातियों या किलनी जो कि टिक्स होते हैं, इनके डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से यह होता है, या फिर दूषित खाद्य एवं जल के माध्यम से पशुओं में संचरित होता है। चलिए अब आगे हम अद्यतन पर्यावरण विज्ञान को भी देख लेते हैं और इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें पढ़नी है वो देखते हैं। तो सबसे पहले अखिल भारतीय बाघ संकलन जो कि 2022 का आया है उसको देख लेते हैं, और यह काफ़ी इम्पॉर्टेंट है हम लोगों के लिए। इस बार पेपर में यहाँ से बहुत ही ज़्यादा संभावना है कि प्रश्न बनेगा ही बनेगा। अखिल भारतीय बाघ संकलन 2022 या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 अप्रैल 2023 को इसके पांचवें चक्र के परिणाम जो थे वो घोषित किए गए। और स्टेट्स ऑफ टाइगर्स 2022 नामक रिपोर्ट में इसमें जो संकलन इसका है वो प्रस्तुत किया गया है। नवीनतम बाघ गणना के परिणाम जो दर्शाते वो वर्ष 2022 में भारत में जो बाघों की संख्या है वो तीन हज़ार एक सौ सड़सठ तक पहुँच चुकी है। इससे पूर्व वर्ष 2018 में देखें तो इनकी संख्या कितनी थी, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थी। अब कितनी हो गई बढ़कर तीन हज़ार एक सौ ये संख्या ज़रूर याद रखिए। और 2018 से 2022 में देखें तो मध्य भारत में बाघों की जो संख्या है वो छः दशमलव सात चार प्रतिशत की इसमें वृद्धि देखी गई है। उल्लेखनीय है कि नवीनतम गणना के तहत एक वर्ष से अधिक आयु के कुल 3080 व्यक्तिगत बाघों के चित्र खींचे गए हैं। इस प्रकार हम लोग देखते हैं जो न्यूनतम आबादी है वो तीन हज़ार एक सौ सड़सठ अनुमानित की गई है। तो देख लेते हैं कहाँ पर कितनी संख्या है क्षेत्र के आधार पर भारत में कुल बाघों की संख्या। क्षेत्र पहला है शिवालिक की पहाड़ियाँ और गंगा का मैदान क्षेत्र, और यहाँ पर 804 बाघों की संख्या बताई गई है। दूसरा है मध्य भारतीय क्षेत्र एवं पूर्वी घाट, यहाँ पर ग्यारह सौ इकसठ है। पश्चिमी घाट क्षेत्र में 824 है। शिवालिक और पहाड़ी और गंगा में हमने कितना देखा, गंगा मैदान क्षेत्र में 804, मध्य भारतीय क्षेत्र और पूर्वी घाट में ग्यारह सौ इकसठ हैं, पश्चिमी घाट क्षेत्र में 824 हैं। फिर देखते हैं उत्तर पूर्वी जो पहाड़ियाँ हैं या ब्रह्मपुत्र मैदान क्षेत्र, यहाँ पर एक सौ चौरानबे है। सुंदरबन में देखते हैं सौ है और भारत में टोटल कितने तीन हज़ार अस्सी इस तरह दर्शाए जा रहे हैं। देखिए फिर से देख लीजिए सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, मध्य भारतीय क्षेत्र जो है पूर्वी घाट, वहाँ पर ग्यारह सौ इकसठ है। उसके बाद सबसे ज़्यादा पश्चिमी घाट क्षेत्र में 824, उसके बाद शिवालिक की पहाड़ियाँ और गंगा का मैदान क्षेत्र वहाँ पर 804 हैं। सुंदरबन में देखिए 100 हैं और एक सौ चौरानबे उत्तर पूर्वी पहाड़ियों में या ब्रह्मपुत्र मैदान में, और टोटल गणना की गई है लगभग तीन हज़ार अस्सी की। अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है जो रानीपुर उत्तर प्रदेश का शिवालिक परिदृश्य है और एमपी का जो मध्य भारतीय क्षेत्र है इसके मध्य में तीन भाग उभयनिष्ठ जो कॉमन है, सभी परिदृश्यों के कुल जोड़ में से तीन भागों को यहाँ पर घटा दिया गया है। चलिए प्रोजेक्ट टाइगर को देख लेते हैं और इसके 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को भारत सरकार द्वारा बाघ संरक्षण को बढ़ावा देने हेतु प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था और इसको अब क्या हो गए हैं, 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। और यह विश्व में अपनी तरह की सबसे बड़ी प्रजाति संरक्षण पहल है। और देखते हैं एक अप्रैल 2023 को देख रहे हैं कि या का कितना हो गया, 50 वर्ष हो गया। मतलब एक अप्रैल 1973 को लॉन्च किया गया था, तब से एक अप्रैल अगर 2023 तक देखें तो 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। और 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैसूर, कर्नाटक स्थित मैसूरू विश्वविद्यालय में प्रोजेक्ट टाइगर के जो 50 वर्ष पूरे हुए हैं उस पर एक स्मरणोत्सव उद्घाटन किया था इसके कार्यक्रम का, और उन्होंने 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक स्मारक सिक्का भी जारी किया है। प्रोजेक्ट टाइगर पर्यावरण एवं वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के केंद्र प्रायोजित परियोजना है। और इसमें देखते हैं जो बाघ अभ्यारण्य है, बाघों के संरक्षण के लिए बाघ राज्य के केंद्रीय सहायता भी उपलब्ध कराती है। ठीक है, आगे हमें देखना है इसके बारे में एक और इन्फॉर्मेशन है। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस जो है इसको लॉन्च किया गया है कब, 9 अप्रैल 2023 को, किसके द्वारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। और यह जो है अलायंस विश्व की सात प्रमुख बिग कैट्स जो जो हैं इनमें कौन कौन है? बाघ है, तेंदुआ है, हिम तेंदुआ है, प्यूमा है, जगुआर है, चीता है। इनका संरक्षण और सुरक्षा इस पर इस जो अलायंस है इसके तहत किया जाएगा और इस अलायंस के सदस्यों में इन प्रजातियों को शरण देने वाले देश भी शामिल होंगे। अब हम देखते हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का पहला जो कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज है इसके बारे में। 14 दिसंबर 2022 को IEX Indian energy exchange carbon तटस्थ पावर एक्सचेंज घोषित किया गया और यह कार्बन तटस्थ घोषित होने वाला भारत का पहला पावर एक्सचेंज है। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का प्रमुख ऊर्जा बाजार है जो विद्युत नवीकरणीय ऊर्जा और प्रमाण पत्रों के भौतिक वितरण के लिए एक राष्ट्रव्यापी स्वचालित ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। अब जानते हैं ये कार्बन न्यूट्रल का पहली बात तो मतलब क्या है। तो यदि किसी व्यक्ति, कंपनी या देश को कार्बन तटस्थ कब माना जाएगा? जब वह अपनी दिन प्रतिदिन की गतिविधियों द्वारा जो वायुमंडल में रिलीज़ की जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड है उनके द्वारा वायुमंडल में जो अवशोषित या हटाई जाने वाली CO2 की मात्रा है वो क्या हो, बैलेंस्ड हो जाए या संतुलित हो जाए। इसे ही क्या कहते हैं? नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन। क्योंकि समग्र रूप से वायुमंडल में जोड़ी जाने वाली CO2 की मात्रा क्या हो जाती है? शून्य हो जाती है। अब हमें पढ़ना है नीलगिरी तहर परियोजना के बारे में। 28 दिसंबर 2022 को तमिलनाडु ने अपने राजकीय पशु जो कि नीलगिरी तहर के संरक्षण के लिए परियोजना शुरू की है, नीलगिरी नीलगिरी तहर परियोजना। और ये भारत की पहली परियोजना है और इसको पाँच वर्षों के लिए लॉन्च किया गया है 2022 से 27 तक के लिए। नीलगिरी तहर के संरक्षण की आवश्यकता के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से 7 अक्टूबर को नीलगिरी तहर पर दिवस के रूप में मनाया जाएगा आपसे। और नीलगिरी तहर पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाने वाला एक हूफ्ड जानवर है, या, यानी कि उसमें खुर पाए जाते हैं। अब देखते हैं भारत में चीते का पुनर्वास। 17 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जंगली चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान जो कि एमपी में है यहाँ पे रहने के लिए मुक्त कर दिया गया। और ये चीते कहाँ से लाए गए थे? नामीबिया से। आठ चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया, उनमें से पांच मादा हैं और तीन नर चीते इसमें शामिल हैं। वर्ष उन्नीस सौ बावन में देश में विलुप्त घोषित हो चुके चीते की लगभग सात दशकों बाद भारतीय भूमि पर वापसी हुई है। और इस क्रम में 18 फरवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका से लाए गए 12 चीतों को कूनो राष्ट्रीय उद्यान में रहने के लिए मुक्त किया गया है। कहाँ से लाए गए? दक्षिण अफ्रीका के नामीबिया से। चीतों को भारत में पुनर्वास प्रोजेक्ट चीता के तत्वाधान में संभव हुआ है जो इनको लाया गया है। और जो किसी जो किसी विशाल जंगली जो मांसाहारी जानवर हैं उनके अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण की विश्व की प्रथम परियोजना है। और नामीबिया से भारत में चीतों के स्थानांतरण में नामीबिया स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन चीता कंजर्वेशन फंड को भी महत्वपूर्ण भूमिका इसमें रही है।
अब ये जो चीते लाए गए हैं, इनके गले में एक जीपीएस वीएचएफ जो कि एक सैटेलाइट है, रेडियो कॉलर, वो पहना दिया गया जिससे इनकी निगरानी भी की जा सके और इनकी पहचान की जा सके। और चीते की जो उप प्रजाति जो भारत में विलुप्त हो गई थी वह एशियाई चीता, ठीक है, वो यही है जो चीते लाए गए हैं, इनकी उप प्रजाति है। जबकि वह प्रजाति जिसे नामीबिया से भारत लाया गया है वो अफ्रीकी चीता है, जो कि देख रहे हैं हम लोग, इसका वैज्ञानिक नाम देख रहे हैं एसिनोनिंक्स जेबैटस जेबैटस। और इसको देखते हैं जो भारत में जो चीतों की विलुप्त प्राय प्रजाति थी चीते की, उसका वैज्ञानिक नाम देखें तो क्या है, एसिनोनिक्स जुबैटस विनेटिकस, ये इसका नाम है। ठीक है, दोनों में उप प्रजाति देखिए अलग अलग है। जो भारत में लाई गई अफ्रीका, उसका वैज्ञानिक नाम देख लीजिए, और ये उप प्रजाति भारत की थी जो कि विलुप्त हो चुकी है। अब हम जानते हैं चीता जो कि इसका हमने नाम अभी देखा कि एसिनोनिंक्स और इसका जुबैटस इसका साइंटिफिक नेम है, और विश्व में सबसे तेज़ दौड़ने वाला यह स्थलीय स्तनधारी है। और आईयूसीएन के अनुसार विश्व में वयस्क चीतों की कुल जो ज्ञात संख्या वह कितनी है, 6517 अनुमानित की जा रही है। और अफ्रीका महाद्वीप में जो चीतों की आबादी मुख्यतः नामीबिया, दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, इन सब देशों में ज़्यादा पाई जाती है। और किसी भी देश के संदर्भ में चीतों की सबसे ज़्यादा संख्या कहाँ पर है, नामीबिया में है, और इसीलिए इसे the cheetah capital of the world के नाम से भी जाना जाता है। अब वैश्विक रूप से जो संकटग्रस्त जो प्रजातियां हैं उनकी आईयूसीएन जो रेड लिस्ट है उसमें चीतों को जो क्या किया गया है, वनरेबल इस कैटेगरी में रखा गया है। जबकि जो एशियाटिक चीता है इसका अस्तित्व अब केवल ईरान में ही रह गया है और यह क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज़ में आता है। उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार ने चीते को भारत में एक्सटिंक्ट घोषित कर दिया था। और रिकॉर्डेड हिस्ट्री में देखें तो भारत में विलुप्त घोषित होने वाला एकमात्र बृहद स्तनधारी ये मैमल है। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है महेंद्रगिरी पहाड़ी के बारे में, जो कि जैव विविधता विरासत स्थल घोषित हो गया है। और 25 नवंबर 2022 को उड़ीसा सरकार ने इसे एक अधिसूचना के माध्यम से जो महेंद्रगिरी हिल्स है इसको जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। और यह उड़ीसा का द्वितीय जैव विविधता विरासत स्थल है। इससे पहले कौन सा है, मंदसरू कंधमाल जिले में है और यह फर्स्ट जैव विविधता विरासत स्थल है, मंदसरू कंधमाल जिला। इसे 12 मार्च 2019 को घोषित किया गया था और 22 नवंबर 2022 को तमिलनाडु सरकार ने अरिट्टापट्टी को तमिलनाडु का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया था। और महेंद्रगिरी पहाड़ी जो कि गजपति जिले में पराला हाँ परालाखेमुंडी संभाग में स्थित है।
और अरिटापट्टी जो जैव विविधता विरासत स्थल है, यह मदुरई ज़िले के अरिटापट्टी तथा मीनाक्षीपुरम गाँव में एक सौ तिरानबे दशमलव दो एक पाँच हेक्टेयर क्षेत्र में विस्तृत है। और जैव विविधता अधिनियम जो कि 2002 है, इसकी धारा सैंतीस में जो राज्यों को जैव विविधता विरासत स्थल विरासत स्थल घोषित करने के संबंधित जो प्रावधान है वो इसमें दिए गए हैं। और वर्तमान में भारत में देखेंगे तो 36 ये जैव विविधता विरासत स्थल हैं। और पहला जैव विविधता विरासत स्थल नल्लूर जो कि है, नल्लूर टैमरिंड ग्रोव बंगलुरु कर्नाटक में है, नल्लूर टैमरिंड ग्रोव, और इसे 2007 में घोषित किया गया था। महाराष्ट्र एवं त्रिपुरा में सबसे ज़्यादा है जैव विविधता विरासत स्थल, पाँच हैं। और यूपी में जैव विविधता विरासत स्थल देखिए इसकी संख्या एक है और मध्य प्रदेश में कितने हैं, तीन हैं। बिहार में अभी तक कोई भी स्थल ऐसा नहीं है। भारत में ऐसे छत्तीस हैं, जल्दी से देख लेते हैं। पहला है नल्लूर टैमरिंड ग्रोव जो कि बंगलुरु कर्नाटक में है और इसका आप क्षेत्रफल देख लीजिए चौवन एकड़ का है। दूसरा है होग्रेकन और यह चिकमंगलूर कर्नाटक में है और इसका भी देखिए पच्चीस सौ आठ दशमलव एक पाँच एकड़ में फैला हुआ है। तीसरा university of agriculture sciences Gandhi Krishi Vigyan Kendra Parishad जो कि बंगलुरु कर्नाटक का एक सौ सड़सठ हेक्टेयर में। चौथा है अंबर अम्बरागुडा शिमोगा, ये भी कर्नाटक है। देखिए शुरुआत के जो चार हैं वो सारे के सारे कौन से हैं, कर्नाटक के ही हैं। और ये जो शिमोगा में स्थित है तीन हज़ार आठ सौ सत्तावन दशमलव एक दो हेक्टेयर का है। पांचवा है ग्लोरी ऑफ अल्लापल्ली गढ़चिरौली का महाराष्ट्र में। छठा है टोंगलू दार्जिलिंग का पश्चिम बंगाल में। सातवां है धोत्रे दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल का। एक बार आप ये लिस्ट ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए जिससे आपको नाम कुछ ना कुछ पता रहे। आठवां है डायलॉन्ग गांव जो कि तामेंगलांग मणिपुर का है। नवा है अमीनपुर झील संगारेड्डी तेलंगाना की। दसवां है माजुली, माजुली जो कि असम में है। घड़ियाल पुनर्वास केंद्र लखनऊ का है, यूपी का, ग्यारहवें नंबर पर। और बारहवां है चिल्कीगढ़ कनकदुर्ग झाड़ग्राम जो कि पश्चिम बंगाल का है। खलाकुर सीएम कामैलंग जो कि री भोई मेघालय का है। फोर्टीन नंबर पर मनसरू कंधमाल जो उड़ीसा का है। और फिफ्टींथ नंबर पर पूर्वतली राय है उत्तरी गोवा का, गोवा का। और सोलहवां है नारो हिल्स सतना एमपी में है। और सेवनटीन्थ नंबर पर है पातालकोट छिंदवाड़ा एमपी का। और अगला हम लोग देखते हैं एटीन्थ नंबर पर असरामम कोल्लम केरल का है। नाइनटीन्थ नंबर पर है बम्बार्डे मिसरिस्टिका स्वैम्प सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र का। ट्वेंटीथ नंबर पर गणेश खिंड गार्डन है पुणे महाराष्ट्र का। इक्कीसवें नंबर पर है लंदोर खोरी जो कि जलगांव महाराष्ट्र का है। ट्वेंटी टू नंबर पर सिस्तुरा हिरण्यकेशी सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र का। देखिए महाराष्ट्र के ये चार हैं, चारों नाम एक बार फिर से देख लीजिए। बम्बार्डे मिस्टिरिस्टिका स्वैम्प्स और गणेश खिंड गार्डन लंदोर खोरी है, सिस्तुरा हिरण्यकेशी है। पश्चिम बंगाल का देखिए बनेश्वर शिवा दिघी है।
चौबीसवें नंबर पर sacred grove at Sural Bhatori monastery जो कि चंबा हिमाचल प्रदेश में है और बनेश्वर शिवादिगी कूच बिहार पश्चिम बंगाल में है। पच्चीस पच्चीसवां है high altitude meadow at the rate Hudan Bhatori Chamba Himachal Pradesh का है। छब्बीसवां birch pine forest patch at गैन नैन गहर है जो लाहौल स्पीति में हिमाचल प्रदेश में है। सत्ताईसवें नंबर पर देखते हैं तो बारामुरा वाटरफॉल है खोवाई त्रिपुरा में। अट्ठाईसवां है उनाकोटी, उनाकोटी जो त्रिपुरा का है। ट्वेंटी नाइन्थ नंबर पर देखिए सिलाचरी गुफाएं हैं गोमती त्रिपुरा की। तीसवां है डेबारी या चाबीमुरा, ये कहाँ पर गोमती त्रिपुरा का ही है। और इक्कीसवां इक्कीसवां हाँ इकतीसवां है battling Shiv and its surrounding, उत्तरी त्रिपुरा जिला है त्रिपुरा का। और बत्तीसवां है अमरकंटक अनूपपुर जो कि एमपी में है। थर्टी थ्री नंबर पर हाजोंग टॉर्टॉइस लेक है दीमा हसाओ असम में। और थर्टी फोर्थ नंबर पर बोजुली वाइल्स राइट साइट है सोनितपुर असम का। थर्टी फिफ्थ नंबर पर अभी हम लोगों ने पढ़ा अरिट्टा पट्टी मदुरई तमिलनाडु का। और छत्तीसवां है महेंद्रगिरी हिल गजपति उड़ीसा का। ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद रखिए और बाकी के एक बार देख लिए हैं आपने तो कुछ ना कुछ उसमें नाम याद रह जाएंगे। देखिए समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र दिया गया, अब देखते हैं किसको मिला है। तो 26 अक्टूबर 2022 को पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार दो भारतीय समुद्र तट को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया गया। और ये दोनों कौन-कौन से हैं? थुंडी तट जो कि मिनिकॉय का है और दूसरा है कदमत तट। ये दोनों तट ही लक्षद्वीप में स्थित है, ठीक है। यदि इसको भी जोड़ लें तो अब तक भारत में 12 समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र दिया जा चुका है और अब तक विश्व में 50 देशों के पाँच हज़ार छाछठ समुद्र तटों, बंदरगाहों और पर्यटन नौकाओं को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया जा चुका है। अब ये 12 जो भारतीय समुद्र तट हैं इनको ज़रूर याद कर लीजिए। पहला है शिवराजपुर गुजरात का, दूसरा है घोघला द्वीप जो दादर नागर हवेली और दमन दीव का है, तीसरा है पदुबिद्री कर्नाटक का, उसके बाद फोर्थ नंबर पर कासरकोड कर्नाटक, पांचवा कप्पड़ केरल का, छठा है कोवलम तमिलनाडु, सातवां है ईडन पुदुचेरी, आठवां ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, नवा है गोल्डन उड़ीसा, दसवां है राधानगर स्वराज द्वीप अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का, ग्यारहवां है थुंडी तट जो कि लक्षद्वीप का है और बारहवां है कदमत तट, ये भी लक्षद्वीप का है जो अभी अभी इनको प्रमाण पत्र दिया गया है। अब यह ब्लू फ्लैग कार्यक्रम सबसे पहले है क्या, इसको देख लीजिए। यह फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन द्वारा ब्लू फ्लैग सहित कुल पाँच कार्यक्रमों का संचालन इसमें किया जाता है। जो ब्लू फ्लैग है इसमें समुद्र तट हो गए, बंदरगाह हो गए, नौका पर्यटन संचालक क्षेत्र हो गए, इनको सर्वाधिक मान्यता प्राप्त इको लेबल दिया जाता है इनमें जिनको भी ब्लू फ्लैग कार्यक्रम में शामिल किया जाता है। ब्लू फ्लैग समुद्र तट विश्व के सबसे स्वच्छ समुद्र तट माने जाते हैं।
देश का तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। 19 अक्टूबर 2022 को यूपी सरकार द्वारा जो रानीपुर बाघ अभ्यारण्य है, इसके गठन की अधिसूचना दी गई है और यह कहाँ स्थित है? चित्रकूट जिले में है। देश का यह तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य है और राज्य सरकार द्वारा रानीपुर बाघ अभ्यारण्य की अधिसूचना जारी करने से पूर्व क्षेत्र के तेईस हज़ार इकतीस हेक्टेयर क्षेत्र को वर्ष 1977 में रानीपुर वन्य जीव विहार के रूप में अधिसूचित किया गया था। और यह जो रानीपुर बाघ अभ्यारण्य है, यहाँ पर जो क्षेत्र है वह ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट का, जिन्हें क्या बोलते हैं? उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। इसमें बाघ, तेंदुए, स्लॉथ बियर, चित्तीदार हिरण, सांभर, चिंकारा, इन सभी जीवों का वास है और कई प्रकार के पक्षी और सरीसृप की भी प्रजातियाँ यहाँ पर पाई जाती हैं। पन्ना टाइगर रिजर्व जो कि एमपी में है और रानीपुर बाघ अभ्यारण्य, ये एक दूसरे के काफ़ी पास है और यहाँ पर जो बाघ हैं उनकी आवाजाही के लिए एक महत्वपूर्ण गलियारा भी है। और देखते हैं रानीपुर बाघ अभ्यारण्य का जो आंतरिक क्षेत्र है वो दो सौ तीस दशमलव इकतीस वर्ग किलोमीटर, तीन एक वर्ग किलोमीटर और जो बफर एरिया है वो दो सौ निन्यानवे दशमलव ज़ीरो पाँच वर्ग किलोमीटर का है। अगर टोटल एरिया जोड़ दिया जाए तो वो कितना हो जाएगा? पाँच सौ उनतीस दशमलव तीन छः वर्ग किलोमीटर का। अब इसके साथ में अगर देखेंगे उत्तर प्रदेश में और कौन-कौन से बाघ अभ्यारण्य हैं, तो पहला है दुधवा, जो कि 2010 में इसकी अधिसूचना हुई थी और इसका क्षेत्रफल देखा जाए तो दो हज़ार दो सौ एक दशमलव सात सात वर्ग किलोमीटर का है। दूसरा है अमानगढ़ क्षेत्र, जो कि कार्बेट टाइगर रिजर्व है, 2012 में सूचित हुआ और यह अस्सी दशमलव छः जीरो वर्ग किलोमीटर का है। तीसरा है पीलीभीत का 2014 में, यह सात सौ तीस दशमलव दो पाँच वर्ग किलोमीटर का। चौथा जो अभी है रानीपुर का 2022 में अधिसूचित हुआ है, पाँच सौ उनतीस दशमलव तीन छः वर्ग किलोमीटर का ये क्षेत्रफल है। इस प्रकार उत्तर प्रदेश में चार बाघ अभ्यारण्य है। कौन-कौन से? दुधवा, अमनगढ़ क्षेत्र, तीसरा पीलीभीत और चौथा है रानीपुर। अब देखते हैं भारत में बाघ परिदृश्य के बारे में क्या-क्या क्षेत्र हैं। भारत में बाघ आवासित वनों को निम्नलिखित परिदृश्यों में वर्गीकृत किया गया है। पहला शिवालिक की पहाड़ी और गंगा का मैदान क्षेत्र, दूसरा मध्य भारतीय क्षेत्र और तीसरा पूर्वी घाट, चौथा है पश्चिमी घाट, पांचवा उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ और ब्रह्मपुत्र का मैदान और सुंदरबन। अभी हम लोगों ने जो बाघ की जो सूची आई है जिनमें कितने कितने बाघ पाए जाते हैं, अभी वो सूची देखी है, आप रिपीट करके फिर से याद कर सकते हैं और कहाँ पर सबसे ज़्यादा पाए गए हैं ये आप कमेंट करके हमें बताएँ। पहल अब इसमें हमें पढ़ना है भारत का पहला स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य ये बनाया गया है। देख लेते हैं 12 अक्टूबर 2022 को तमिलनाडु सरकार ने भारत के पहले स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य के गठन की अधिसूचना जारी की है।
इसे कदावुर स्लैंडर लोरिस अभ्यारण्य के नाम से जाना जाएगा। और इस अभ्यारण्य का विस्तार कहाँ तक है? तमिलनाडु के कुरूर एवं डिंडीगुल जिले जो हैं यहाँ तक इसका विस्तार है। तो क्षेत्रफल देखते हैं इसका कितना है। यह क्षेत्रफल हेक्टेयर में दिया गया है जो कि ग्यारह हज़ार आठ सौ छः दशमलव पाँच छः हेक्टेयर में है। और स्लेंडर जो लोरिस है, ये छोटे निशाचर प्राइमेट होते हैं, नर वानर जिनको बोलते हैं। और मुख्यतः दक्षिण भारत और श्रीलंका के जो उष्णकटिबंधीय और पर्णपाती वन है, इनमें पाया जाता है। लगभग 25 सेंटीमीटर लंबे जो यह जानवर हैं, इनका जो वजन देखा जाए 275 ग्राम का होता है। और इनका जो जीवन काल है वो देखिए 12 से 15 वर्ष का होता है। इनकी दो प्रजातियां पाई जाती हैं, पहला है रे, रेड स्लेंडर लॉरिस, दूसरा है ग्रे। इनका अगर वैज्ञानिक नाम देखा जाए तो ये दिया गया है, ठीक है। और आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है, इनमें इनको इंडेंजर्ड स्पीसीज के रूप में लिस्टिंग की गई है इनकी। और जो ग्रे स्लेंडर लोरिस है वो नियर थ्रेटेंड के रूप में भी सूचीबद्ध हो गया है। और अब हम देखते हैं देश का जो पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व बना है उसके बारे में। इक्कीस सितंबर 2022 को तमिलनाडु सरकार द्वारा पाक की खाड़ी में देश के पहले डुगोंग संरक्षण रिजर्व की स्थापना हेतु हेतु अधिसूचना जारी की गई है। इसका क्षेत्रफल कितना है? चार सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर का। और यह तंजावुर और पुदुकोट्टई जिलों के तटीय जल तक का इसका भाग होगा। इसका जो विस्तार है वो कहाँ तक है? तंजावुर और पुदुकोट्टई जिलों के तटीय क्षेत्रों में। और डुगोंग विश्व में सबसे बड़े शाकाहारी स्तनपायी जीव हैं, जलीय जीव हैं, जिन्हें सी काऊ या समुद्री गाय के नाम से जाना जाता है। और इनका जो वैज्ञानिक नाम है वो डुगोंग डुगोन है, ठीक है, नाम याद कर लीजिए। और भारतीय वन्यजीव संस्थान के अनुसार जो डुगोंग है वो भारत में मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी तथा अंडमान निकोबार में ये पाए जाते हैं। भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार, इसका उद्घाटन किया गया है कब? 20 सितंबर 2022 को और सिक्किम में। भारत के अपनी तरह के पहले एवलांचे मॉनिटरिंग रडार का उद्घाटन किया गया। हिमस्खलन को एवलांचे बोलते हैं। और इसकी स्थापना भारतीय थल सेना और रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान के द्वारा की गई है। देख लीजिए किसके किसके द्वारा यह किया गया है। और यह रडार हिमस्खलन के ट्रिगर होने के तीन सेकंड के अंदर उसका पता लगा लेगा, जिससे यह अत्यधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सैनिकों की जान बचाने और संपत्ति के नुकसान होने को, जो उसका नुकसान है उसको कम करेगा। और यह शॉर्ट माइक्रोवेव पल्सेस के प्रयोग से हिमस्खलन का पता लगाएगा। आगे बढ़ते हैं तराई हाथी अभ्यारण्य। हाल ही में तराई हाथी अभ्यारण्य की स्थापना हेतु पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा मंजूरी प्रदान की गई है। और यह हाथी अभ्यारण्य यूपी में स्थापित किया गया है। यह देश का तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य है, जबकि यूपी का कौन सा है? दूसरा हाथी अभ्यारण्य है।
इसकी स्थापना है कितने क्षेत्रफल में की गई है? तीन हज़ार बहत्तर दशमलव तीन छः वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में। और यह जो हाथी अभ्यारण्य है उत्तर प्रदेश के चार जिले कौन कौन से? लखीमपुर खीरी, बहराइच, पीलीभीत और शाहजहाँपुर, इतने जगह पर विस्तृत होगा। और यह पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य जो दुधवा बाघ अभ्यारण्य, किशनपुर पक्षी अभ्यारण्य, कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य, दुधवा बफर जोन और दक्षिण खीरी वन प्रभाग तक यहाँ तक इसको विस्तृत किया गया है। इसकी जो स्थापना की गई है वो प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत की गई है। और प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बानबे में। उत्तर प्रदेश हाथी रिजर्व के बारे में जान लेते हैं। यह उत्तर प्रदेश का पहला हाथी अभ्यारण्य है और इसका क्षेत्रफल कितना है? सात सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर। स्थापना कब की गई? 9 सितंबर 2009 को प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत। अब भारत में हाथी अभ्यारण्य की सूची देख लीजिए कौन कौन से और कब इनकी अधिसूचना हुई और किस राज्य में है। तो पहला है रायला हाथी अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश का, ठीक है। अधिसूचना की तिथि है 9 दिसंबर 2003 की। कुल क्षेत्रफल इसका कितना है? सात सौ छाछठ वर्ग किलोमीटर का। दूसरा है कामेंग हाथी अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश का, ये 2002 में 19 जून को अठारह सौ बानबे इसका क्षेत्रफल है। तीसरा है दक्षिण अरुणाचल प्रदेश का और अरुणाचल प्रदेश का ही है, जो कि 29 फरवरी 2008 को घोषित किया गया, उन्नीस सौ सत्तावन दशमलव पाँच जीरो इसका वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। चौथा है सोनितपुर हाथी अभ्यारण्य असम का, 2003 में घोषित किया गया, 6 मार्च और 1420 इसका क्षेत्रफल रहा है। और पांचवा है दिहंग पटकाई अब हाथी अभ्यारण्य, नाम एक बार देखते चलिए साथ में। यह कब घोषित हुआ? तो 17 अप्रैल 2003 में, नौ सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर का। अगला है काजीरंगा कार्बी आंगलोंग हाथी अभ्यारण्य 2003 में इसे भी घोषित किया गया, असम का है, 3270 इसका क्षेत्रफल है। अगला देखते हैं धनसिरी लुंगडिंग हाथी अभ्यारण्य है असम का, अपडेट देख लीजिए 2003 इसकी भी है और इसका क्षेत्रफल देख लीजिए। अगला है चिरांग रिपु हाथी अभ्यारण्य असम का। फिर है बादल खोल तमोर पिंगला छत्तीसगढ़ का, नवा है। दसवां है लेमरू हाथी अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ का, जो कि 2022 में घोषित किया गया, चार सौ पचासी इंपॉर्टेंट है, न्यू है ना, लेटेस्ट आप देखते चलिए। ग्यारहवां है सिंहभूम हाथी अभ्यारण्य 2001 का झारखंड। बारहवां है मैसूर हाथी अभ्यारण्य कर्नाटक का, पच्चीस ग्यारह दो हज़ार दो को स्थापित हुआ। और थर्टीन नंबर पे डांडेली हाथी अभ्यारण्य 2015 का कर्नाटक का। चौथा चौदहवां है वायनाड हाथी अभ्यारण्य 2002 में केरल का है वायनाड। फिफ्टींथ नंबर पर नीलांबुर हाथी अभ्यारण्य है केरल का। सिक्सटीन नंबर पर अनामुदी हाथी केरल का है, 2002 में इनको घोषित किया गया। पेरियार जो कि केरल का है 2002 में इसे भी घोषित किया गया। अठारहवां गारो हिल्स हाथी अभ्यारण्य मेघालय का 2001 में बना। उन्नीसवें नंबर पर इतंकी हाथी अभ्यारण्य नागालैंड का 2005 में। बीसवां है सिंगफान हाथी अभ्यारण्य नागालैंड। इक्कीसवां है मयूरभंज हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा का 2001 में बना। महानदी हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा का, संबलपुर हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा का और नीलगिरी हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु का है और कोयम्बटूर हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु का है। ये 2002 में उड़ीसा के बने हैं, 2003 में ये दोनों तमिलनाडु के हैं। अनामलाई तमिलनाडु में है, श्री विल्लीपुत्तूर ये भी तमिलनाडु का है 2003 में। अगस्त्य मलाई याद रखिए इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु का है ट्वेंटी एथ नंबर का, 2022 में घोषित किया गया है। और उनतीसवां जो है उत्तर प्रदेश हाथी अभ्यारण्य उनतीस, जो कि उनतीसवें नंबर पर देख रहे हैं, यूपी का है, 2009 में घोषित किया गया। तीसवां है तराई हाथी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का, जो अभी 2022 में घोषित किया गया और इसका क्षेत्रफल देखिए कितना है, तीन हज़ार बहत्तर दशमलव तीन छः। इकतीस नंबर पर है शिवालिक हाथी अभ्यारण्य उत्तराखंड का। बत्तीस नंबर पर मयूर झरना हाथी अभ्यारण्य वेस्ट बंगाल का। तैंतीसवें नंबर पर है पूर्वी द्वार हाथी पश्चिम बंगाल का। इस प्रकार के हमने तैंतीस हाथी हाथी अभ्यारण्य हमने देखे। सबको एक बार रिपीट करके देखेंगे तो याद हो जाएंगे। आगे अब हम लोग देखते हैं तीन हिमालयी पौधे जो कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल हो गए हैं। अब ये कौन-कौन से हैं, इनको पहले देख लेते हैं। तो हाल ही में हिमालयी क्षेत्र में पाए जाने वाले तीन औषधि पौधे हैं जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल हो गए हैं। और ये तीन पादप प्रजातियां कौन-कौन सी हैं? तीनों प्रजातियों में जो पहली है वो है मेसोट्रोपिस पैलिटा, दूसरी है फ्रिटिलोरिया सिरहोसा और तीसरी है डेक्टाइलोरोइजा और हतागिरिया। ये इनके तीनों के नाम हैं और ये मुख्य रूप से पटवा के रूप में जानी जाती हैं, जो कि मेसोट्रोपिस पैलिटा है। और यह एक सदाबहार झाड़ी है जिसका वितरण सीमित है। उत्तराखंड का यह स्थानिक पौधा है और इस पौधे को गंभीर रूप से संकटग्रस्त कहा गया है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड रूप में सूचीबद्ध किया गया है। और जो फ्रिटिलोरिया है सिरोहोसा है, ये हिमालयी फ्रिटिलरी के नाम से जाना जाता है। और बारहमासी ये बल्बु हाँ बल्बनुमा जो जड़ी बूटी होती है, हर्ब होती है, वो है। इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वनरेबल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। और जो तीसरी है डेक्टाइलो रिजा हतागिरिया, इसको सलाम पांजा के रूप में जाना जाता है और यह बारहमासी कंद प्रजाति का है। यह हिंदू कुश और अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, नेपाल और पाकिस्तान के हिमालयी क्षेत्र में पाई जाने वाली स्थानिक प्रजाति है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड रूप में सूचीबद्ध किया गया है। अब हमें पढ़ना है भारत के पचहत्तर रामसर स्थल। मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, लास्ट टाइम भी प्रश्न बना था इससे। देखिए तेरह अगस्त 2022 को जो केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, इसके द्वारा विज्ञप्ति के अनुसार भारत की 11 नई आर्द्र भूमियों को रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया है। भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष में देश भर में रामसर स्थलों की संख्या भी बढ़कर कितनी हो गई? पचहत्तर हो गई है। और इन स्थलों के अंतर्गत देश का कुल कितना हो गया है अब क्षेत्रफल हेक्टेयर में देखते हैं।
तेरह लाख छब्बीस हज़ार छः सौ सतहत्तर हेक्टेयर हो गया है। और ग्यारह नए स्थल में से जो तमिलनाडु के चार हैं, उड़ीसा के तीन हैं, जम्मू कश्मीर के दो हैं, एमपी और महाराष्ट्र से एक एक स्थल शामिल किया गया है। तो भारत में रामसर स्थलों की संख्या तमिलनाडु में अब टोटल कितनी हो गई है? चौदह, सबसे ज़्यादा। इस प्रकार तमिलनाडु के बाद यूपी, जिसमें दस स्थल हैं, दूसरे स्थान पर है। अब ये ग्यारह नई आर्द्रभूमि कौन कौन सी हैं वो सबसे पहले देखिए। तमपारा लेक पहली, यह झील उड़ीसा के गंजाम जिले में स्थित है और राज्य में मीठे पानी की सर्वप्रमुख झीलों में से एक है, उड़ीसा की तमपारा झील। हीराकुड जलाशय यह उड़ीसा के संबलपुर जिले में महानदी पर निर्मित है और यह बांध विश्व में मिट्टी के सबसे लंबे बांधों में से एक है। तो कौन कौन हो गया? तमपारा लेक उड़ीसा की, हीराकुड जलाशय उड़ीसा का। तीसरी है अंशुपा झील, यह भी उड़ीसा के कटक जिले में स्थित है और उड़ीसा की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। आर्द्र भूमि महानदी द्वारा निर्मित एक ऑक्सबाउ लेक है ये और 231 हेक्टेयर क्षेत्र में फैली हुई है। तो उड़ीसा की याद कर लीजिए कौन कौन सा है। तमपारा लेक कहाँ की? उड़ीसा के गंजाम जिले की है और जो ताजे पानी की यह झील है। अगला है हीराकुड जलाशय जो उड़ीसा के संबलपुर जिले में महानदी पर निर्मित है। तीसरी है अंशुपा झील जो उड़ीसा की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है और कटक जिले में स्थित है। अब हम देखते हैं यशवंत सागर, ये कहाँ का है? यशवंत सागर इंदौर क्षेत्र एमपी में स्थित दो महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्रों में से एक है और साथ ही यह एमपी के मालवा क्षेत्र में स्थित सबसे महत्वपूर्ण पक्षी स्थलों में से एक है। एमपी का कौन सा? यशवंत सागर। दूसरा है चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य। चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य यह कहाँ का है? तमिलनाडु के रामनाथपुरम जिले में स्थित है। अगला है सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, कहाँ का है? तमिलनाडु के कन्याकुमारी जिले में है और यह कहाँ पर स्थित है? सुचिंद्रम थेरूर मनाकुड़ी संरक्षण रिजर्व का ही यह एक हिस्सा है। अगला है वुडवूर पक्षी अभ्यारण्य, ये भी तमिलनाडु का है और तिरुवरूर जिले में नीदामंगलम तालुक में स्थित है वुडवूर पक्षी अभ्यारण्य। अगला है कांजीरंकुलम पक्षी अभ्यारण्य, तमिलनाडु के रामनाथपुरम जिले में ही स्थित है, एक संरक्षित क्षेत्र है। ठीक है। अगला है थाने क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य, ये कहाँ का है? महाराष्ट्र का है और मुंबई इसका उपशहर जो जिला है वहाँ पर स्थित है। अगला है हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में। उसके बाद सालबुग आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है और यह आर्द्रभूमि जलभृतों एक्वीफर्स जो होते हैं और इनके रिचार्ज के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। एक बार फिर से सारे रिवाइज कर लीजिए। पहला है तमपारा झील उड़ीसा की, दूसरी है हीराकुड बांध उड़ीसा का महा महानदी पर स्थित है बांध, और तीसरा अंशुपा झील है जो सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है उड़ीसा की। तीन हो गए उड़ीसा के। एक जो एमपी का है यशवंत सागर, कौन सा है? यशवंत सागर, और जो पक्षी क्षेत्र है उनका है ये उन्हीं का क्षेत्र है, संरक्षित क्षेत्र है। उसके बाद तमिलनाडु के देखिए चार हैं, चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य रामनाथपुरम का, दूसरा है सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, ठीक है, कन्याकुमारी का, तीसरा है वुडवूर पक्षी अभ्यारण्य नीदा मंगलम तिरुवरूर जो जिला है, तिरुवरूर जिला तमिलनाडु का, और चौथा है कांजी कांजीरंकुलम पक्षी अभ्यारण्य, ये भी रामनाथपुरम का है, तमिलनाडु का हो गए। महाराष्ट्र का एक है कौन सा, थाने क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य, और जो जम्मू कश्मीर का है एक हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व जो हो गया बारामूला में स्थित है। अगला हो गया सालबुग आर्द्रभूमि संरक्षण केंद्र जो कि जम्मू कश्मीर का ही है। ये हमने याद किए हैं इनके सभी के। अगले देख लेते हैं। कुल जो पचहत्तर रामसर स्थल हैं, सबको जल्दी से एक बार देखते हैं स्थल के नाम। सबसे पहले स्थल का नाम और कब ये शामिल हुए हैं और क्षेत्रफल कितना है, सबसे पहले नाम देखते चलते हैं और जो लेटेस्ट हैं उनका आप याद रखिएगा। मन्नार की खाड़ी समुद्री जीव मंडल रिजर्व है, ठीक है, ये कब हुआ, ये 2022 में घोषित किया गया। दूसरा है पॉइंट कैलिमियर वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य 2002 में, पिचवरम मैंग्रोव 2022 में, पल्ली करनई मार्स रिजर्व जो फॉरेस्ट है 2022 में, वेल्लोड पक्षी अभ्यारण्य, कुंथलकुलम पक्षी अभ्यारण्य, करिकिली पक्षी अभ्यारण्य, उदया मार्थनदा हाँ मार्थंदापुरम ये पक्षी अभ्यारण्य है, वेदांत थंगल पक्षी अभ्यारण्य, वेम्बन्नूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स अभी हम लोगों ने पढ़ा, वुडवूर पक्षी अभ्यारण्य, का, कांजी रंकुलम पक्षी अभ्यारण्य, ये सब कहाँ के हैं, तमिलनाडु के हैं ना। सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तमिलनाडु। टोटल कितने, चौदह, सारे हमने पढ़ लिए हैं। दूसरे नंबर पे कौन आता है, यूपी आता है। यूपी के कौन कौन से हैं, ऊपरी गंगा नदी 2005, हैदरपुर आर्द्रभूमि 2021, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य 2021, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य 2019। अगला है पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य 2019 में, समन पक्षी अभ्यारण्य 2019 में, सूर सरोवर 2020 में, सांडी पक्षी अभ्यारण्य 2019 में घोषित हुआ था। और अगला है नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, फिर है सरसई नावर। ये सारे किसके हैं, यूपी के हैं जो दूसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे पंजाब आता है, यहाँ के छः हैं। ब्यास संरक्षण रिजर्व 2019 में, हरिके झील 1990 में, रोपड़ है 2002 का, केशवपुर मियानी सामुदायिक रिजर्व है 2019 का, कांजली है 2002 का, और नांगल वन्य जीव अभ्यारण्य है 2019 का। ये सारे किसके थे, पंजाब के। अब छः उड़ीसा के भी हैं, जिसमें चिल्का झील है, सतकोसिया गार्ज है, भीतरकनिका है, तमपारा झील, हीराकुड जलाशय, अंशुपा, ये इस बार जो ऐड किए गए हैं अभी हम लोगों ने पढ़े। फिर है जम्मू कश्मीर के वुलर झील, होकेरा आर्द्रभूमि, सुरिनसर मानसर झील है, ठीक है, इनकी डेट देखते चलिए। अगला है हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, फिर है सालगुम सालबुग आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व जो कि अभी हम लोगों ने पढ़े।
इसके बाद चार गुजरात के हैं, कौन कौन से? नल सरोवर, ठीक है, 2012 में। थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य है 2021 का, बधवाना आर्द्रभूमि है 2021 का, खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य है 2021 की। उसके बाद एमपी के देखिए, अभी एक ऐड हुआ कौन सा? यशवंत सागर, उससे पहले भोज आर्द्रभूमि, साख्य सागर, सिरपुर आर्द्रभूमि, ये सारे हैं हिमाचल प्रदेश के तीन। पौंग बांध झील, चंद्रताल आर्द्रभूमि, रेणुका आर्द्रभूमि जो कि सबसे छोटी है, कि, कितना है? 20 इसका क्षेत्रफल है वर्ग किलोमीटर में। और केरल का देखिए वेम्बनाड कोल आर्द्रभूमि, अष्टमुदी आर्द्रभूमि है, सस्ता कोट्टा झील है इसमें। फिर महाराष्ट्र के तीन है, नांदूर मधमेश्वर, लोनार झील 2020 का, थाने क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य जो पढ़ा हमने महाराष्ट्र का एक ऐड हुआ है, लद्दाख के सोमोरेरी और सोकर आर्द्रभूमि कॉम्प्लेक्स। हरियाणा के दो हैं, भिंडवास वन्यजीव अभ्यारण्य, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और राजस्थान के दो सांभर केवलादेव। पश्चिम बंगाल के दो हैं, सुंदरबन आर्द्रभूमि जो सबसे बड़ी और पूर्वी कलकत्ता आर्द्रभूमि। इसके बाद जिसके एक एक हैं, जैसे कि उत्तराखंड का आसन संरक्षण रिजर्व, गोवा का नंदा झील, कर्नाटक का रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य, आंध्र प्रदेश का कोलेरू झील, बिहार में काबरताल आर्द्रभूमि, असम का दीपोर बील, मणिपुर की लोकटक झील, मिजोरम का पाला आर्द्रभूमि, त्रिपुरा का रुद्रसागर झील, ये सब हमने पढ़े। ये सारे क्या थे? रामसर साइट। हमने सारी रामसर साइट देख ली है। नाम से थोड़ा बहुत तो आपको याद रहेगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो भी 11 नए ऐड हुए हैं उनको याद रखिए, और जो पिछले भी 2022 में ऐड हुए हैं, 2020 में 21 में ऐड हुए हैं, उनको देख लीजिए। यूपी के ज़रूर याद रखिए क्योंकि वहाँ से भी प्रश्न बन सकते हैं। अब हमें क्या पढ़ना है, विश्व की पहली फिशिंग कैट गणना की गई है, इसके बारे में जान लेते हैं। 5 जून 2022 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर चिल्का विकास प्राधिकरण सीडीए द्वारा जारी वक्तव्य के अनुसार उड़ीसा स्थित जो चिल्का झील है यहाँ पर एक सौ छिहत्तर फिशिंग कैट हैं और फिशिंग कैट की गणना the fishing cat project TFCP के सहयोग से चिल्का विकास प्राधिकरण द्वारा संचालित की गई है और विश्व में फिशिंग कैट की यह पहली गणना है जो किसी संरक्षित नेटवर्क क्षेत्र में इसके बाहर संचालित की गई है। और फिशिंग कैट जंगली बिल्ली की एक क्या है, दुर्लभ प्रजाति है। इसका जो साइंटिफिक नेम है पियोनैलुरस विवेरिनस है, ठीक है। और वयस्क फिशिंग कैट का आकार सत्तावन से अठहत्तर सेंटीमीटर तथा इसका वजन कितना होता है, पाँच से सोलह किलोग्राम तक, ठीक है। और फिशिंग कैट ज़्यादातर आर्द्रभूमि क्षेत्र या मैंग्रोव आवास में पाई जाती है। ज़्यादातर सुंदरबन के मैंग्रोव वन, हिमालय की तलहटी और पश्चिमी घाट में पाई जाती है। फिशिंग कैट को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण जो कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वनरेबल रूप में रखा गया है। जंगली जीवों एवं वनस्पतियों की संकटग्रस्त प्रजातियों अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभिसमय जो है देखिए, जो कि convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora साइट्स इसके अनुच्छेद चार के परिशिष्ट दो में से सूचीबद्ध किया गया है और भारत में फिशिंग कैट वन्यजीव संरक्षण अधिनियम दो उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में शामिल किया गया है। 2012 में फिशिंग कैट को पश्चिम बंगाल सरकार ने स्टेट एनिमल घोषित किया था और 2020 में चिल्का विकास प्राधिकरण फिशिंग कैट को चिल्का झील का दूत भी घोषित किया गया है, एम्बेसडर जिसको बोलते हैं। और चिल्का झील पश्चिचल जो कि ब्लैकिश वाटर जिसको बोलते हैं, इसकी सबसे बड़ी लगून लेक है। याद रखिए इंडिया की सबसे बड़ी जो लगून लेक है वो कौन सी? चिल्का लेक है। और यह कहाँ पर है? पूर्वी तट में है, क्योंकि उड़ीसा के उड़ीसा में है तो पूर्वी तट पर ही उड़ीसा राज्य स्थित है। अगला देखते हैं देश का बावनवा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है। अभी तिरपनवा हम लोगों ने देखा था, बावनवा देख लीजिए। 16 मई 2022 को राजस्थान सरकार द्वारा रामगढ़ विषधारी जो बाघ अभ्यारण्य है इसकी गठन की अधिसूचना जारी की गई और रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य राजस्थान के बूंदी, भीलवाड़ा और कोटा जिलों में विस्तृत है। बावनवा बाघ अभ्यारण्य है ये। और नव अधिसूचित रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य में दक्षिण में मुकुंदरा हिल्स हैं और बाघ अभ्यारण्य और पूर्वोत्तर में यहाँ रणथंभौर बाघ अभ्यारण्य के बीच यहाँ पर एक आवास शामिल किया गया है या है ऑलरेडी। और फरवरी 2021 में तमिलनाडु सरकार द्वारा जो श्री विल्लुपुथुर रिजल्ट गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य है और मेघामलाई वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये श्री विल्लीपुथुर मेघामलाई बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था फरवरी 2021 में। अब इसका देखते हैं, इस बाघ अभ्यारण्य का जो कोर एरिया है वो चार सौ इक्यासी दशमलव नौ एक वर्ग किलोमीटर का है। बफर जोन इसका अगर देखें वो एक हज़ार उन्नीस दशमलव नौ आठ इसका वर्ग किलोमीटर और जो संपूर्ण इसको जोड़ देते कितना हो जाएगा पंद्रह सौ एक दशमलव आठ नौ वर्ग किलोमीटर का। अब इसके साथ राजस्थान में कौन-कौन से बाघ अभ्यारण्य हो जाएंगे वो देखिए। पहला रणथंभौर है 2007 में, दूसरा सरिस्का है 2007 में, तीसरा मुकुंदरा हिल्स है 2013 में, चौथा रामगढ़ विषधारी जो कि 2022 में बावनवा बना है। सर्वाधिक बाघ अभ्यारण्य कहाँ है? मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में, जिनकी संख्या कितनी है? छः है। अब जो भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है वह कौन सा है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम, जो कि आंध्र प्रदेश तेलंगाना में स्थित है। इस प्रकार हमने पर्यावरण से भी रिलेटेड, वैज्ञानिक परिदृश्य से रिलेटेड सारे करंट अफेयर इतने कम समय में कंप्लीट कर लिए हैं। और अगर आप ये वीडियो देख के जाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न जो इससे आएंगे वो ज़रूर से ज़रूर सॉल्व होंगे और इस वीडियो से पेपर में प्रश्न ज़रूर आएंगे, ये कंफर्म है। तो आप अच्छे से इसको पढ़िए, रिवाइज़ कीजिए। यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखा है तो आपके काफ़ी करंट अफेयर रिवाइज़ हो गए होंगे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और लोगों को भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।